सो, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैसे कि पोषण माह की एक्टिविटी को हर रोज़ आप लोग को पोषण डैशबोर्ड में अपलोड करना होता है। आप सभी को एक बार अपना यूज़र नेम और password को एक बार में डाल के रोज़ डेली के लिए कैसे लॉगिन कर लेना है अपना पोषण माह एक्टिविटी के लिए डैशबोर्ड को, तो इस टॉपिक पे आप लोगों के साथ हम चर्चा करने वाले हैं। आप लोग वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहे। आप लोग को इस तरह से करने से आप लोग एक बार में ही अपना डैशबोर्ड लॉगिन कर सकते हैं, ताकि आप लोग को डेली की एक्टिविटी को अपलोड करने में काफ़ी आसानी रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। एंड यदि चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप लोग यहाँ पे अपने गूगल पे आ जाएंगे एंड यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है पोषण अभियान। एंड उसके बाद यहाँ पे आप लोग को क्लिक करना है पोषण अभियान पे। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे पेज खुल के आएगा। यहाँ पे आप लोग को ऊपर थ्री लाइंस दिखाई दे रही हैं, आप लोग यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको डाटा एंट्री का ऑप्शन होगा, आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोग को यहाँ पे यूज़र नेम और password डालना होता है। नीचे आपको टिक करके अपना लॉगिन करना होता है। इस लॉगिन करने वाली प्रोसेस को आप लोग एक दिन में कैसे डेली के लिए कर सकते हैं, तो यहीं पर हम चर्चा करेंगे। आप लोग यहाँ पे यूज़र नेम और जो password आपको डेली अपलोड करने के लिए डालना होता है, तो आप लोग यहाँ पे आपको बार-बार डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप एक बार में इस ऑप्शन को क्लिक कर लें तो ये आपके लिए रोज़ के लिए डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को जो भी यूज़र नेम एंड password दिया गया है आप लोग यहाँ पे डाल लेंगे। यहाँ पे आपका जो यूज़र नेम और password है वो सेम ही है, जो आप लोग ऊपर डालेंगे वही आपको नीचे password में भी डालना है। आप लोग टिक करेंगे, उसके बाद आप लोग यहाँ से लॉगिन कर लेंगे और उसके बाद आप सभी को यहाँ पे फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग यहाँ से फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फॉर्म भरते वक्त आप लोग को नीचे एक इस तरह का ऑप्शन शो हो रहा होगा सेव password का। आप लोग ट्राई कीजिएगा कि आप लोग को फॉर्म भरते वक्त बार-बार इस तरह का यहाँ पे मैसेज शो हो रहा होगा password सेव करके, तो आप लोग को इसको यहाँ से रिमूव नहीं करना है। आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आपको सेव का ऑप्शन शो हो रहा है तो यहाँ से आप लोग इस ऑप्शन को क्लिक कर लेंगे, यानी सेव कर लेंगे। तो सेव करने से आप लोग को क्या होगा कि जो डैशबोर्ड में आपको हर रोज़ password डाल के और यूज़र नेम डाल के लॉगिन करना होता है वो आप लोग को नहीं करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे हम लोग सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारा password सेव हो गया है और आप लोग यहाँ से अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और इस फॉर्म की जानकारी की वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है ऑलरेडी अपने चैनल पे, तो आप लोग को यदि समझ में नहीं आ रहा है फॉर्म कैसे फिलअप करना है तो आप लोग जाके देख सकते हैं एंड कमेंट करके भी बता सकते हैं आपको कोई कन्फ्यूजन है। तो चलिए हम फिर से अपना पोषण अभियान के लिए ओपन करते हैं। आप लोग फिर से अपना गूगल पे आ जाएंगे, एक बार ट्राई करते हैं कि हमारा लॉगिन हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे आप लोग को पोषण अभियान सर्च करना है एंड नीचे यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे।
और उसके बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइन्स पे जाना है। एंड थ्री लाइंस पे जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे डाटा एंट्री पे क्लिक करना है। आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग को पासवर्ड का फॉर्म फिर से शो हो रहा है। आप लोग को क्या करना है, आप लोग यहाँ पे यूज़र नेम के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो आप लोग को यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे यूज़र नेम लिखा हुआ है तो आप लोग यूज़र नेम पे क्लिक करें। आप लोग को यहाँ पे ये आपका पासवर्ड जो है आपने सेव किया था वो आप लोग को शो इसे क्लिक करके इस तरह से डाल लेंगे और आपका ये शो हो जाएगा। एंड नीचे क्लिक करके आप लोग इस तरह से इसे लॉगिन कर सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग को पासवर्ड को याद करने की भी आवश्यकता नहीं रहेगी, आप लोग का पासवर्ड सेव हो जाएगा, आपको कॉपी हो जाएगा। आप लोग वहाँ पे एक पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद आप लोग को वहाँ पे मैसेज शो होगा आपका पासवर्ड यूज़र नेम, आप लोग क्लिक करके वहाँ से डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने स्टाफ में सभी आंगनबाड़ी वर्कर। यदि आप लोग को कोई भी सवाल है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।